नमस्कार, मैं विपिन Bansal, Vastu कंसल्टेंट। हमेशा की तरह आज फिर एक नए विषय पर चर्चा करते हैं। आज हम बात करेंगे साउथ फेसिंग घर के बारे में। जो व्यक्ति अपना साउथ फेसिंग घर बनाने जा रहा है उनका अपना maingate कहाँ और कैसे लगाना है और किन किन विशेष बातों का maingate लगाते समय ध्यान रखना है। साउथ फेसिंग घर में maingate south ईस्ट के भाग में लगाना सबसे अच्छा माना जाता है। आपने अपना maingate साउथ में South-East की ओर ही लगाना है। जो आप अपना maingate लगाएं, maingate लगाते समय आपको जो ध्यान रखना है, जो आपके maingate के पिलर बनेंगे वो पिलर दीवार की मोटाई से ज़्यादा मोटे नहीं होंगे। इसी के साथ साथ जो आपकी साउथ की दीवार है, साउथ की दीवार की ऊंचाई के बराबर ही आपके पिलर होने चाहिए। ध्यान रखना है, जो आपकी साउथ की दीवार है उस दीवार से ईस्ट की दीवार आपकी नीची होनी चाहिए। लेकिन इसमें जो आपकी साउथ की दीवार है, साउथ वेस्ट कॉर्नर से लेके और South-East कॉर्नर तक, यानी जो South-East कॉर्नर का पिलर है वो आपकी साउथ की दीवार की ऊंचाई के बराबर होगा। जो आपका maingate लगेगा, maingate पिलर के सेंटर पॉइंट में लगेगा, यानी बीच में लगेगा। ना तो maingate अंदर की ओर लगेगा और ना ही आपका maingate बाहर की ओर लगेगा। इस बात का आपको ध्यान रखना है। इसी के साथ साथ जो आपका maingate है, maingate की ऊंचाई भी आपकी चार दीवारी के ऊंचाई के बराबर हो। आपका अपना maingate थिक होना चाहिए, भारी होना चाहिए, जाली वाला आपका maingate नहीं होना चाहिए। जो रैंप आप बनाने जा रहे हैं उस रैंप पर पत्थर या टाइल्स जो लगवाते हैं वो स्लिपरी नहीं होनी चाहिए। रेड कलर की या रेडिश ब्राउन कलर की या येलो कलर की टाइल्स या आपने स्टोन पत्थर लगवाना है। इसी के साथ साथ जो पिलर है, पिलर के ऊपर भी आप red colour, reddish brown colour या येलो कलर के पत्थर या टाइल्स लगवा सकते हैं। इसी के साथ साथ आपको एक बात का और ध्यान रखना है, जो आपकी साउथ की दीवार है, साउथ की दीवार आपकी सभी दीवारों से मोटाई में ज़्यादा होनी चाहिए और ऊंचाई में भी ज़्यादा होनी चाहिए। इसके साथ साथ यदि आपके यहाँ बाहर ओपन में नाली है तो आपने उस नाली को अच्छे तरीके से कवर कराना है। नाली की जो ऊंचाई है वो आपके रैंप की ऊंचाई के बराबर होनी चाहिए। नाली के ऊपर जो पत्थर लगाएंगे वो पत्थर आपके रेड कलर के या रेडिश ब्राउन कलर के ही होने चाहिए और स्मूथ होने चाहिए, एक लेवल में होने चाहिए। जब आप इस नाली को कवर कराएं तो नाली को अच्छे तरीके से साफ कराकर उसके बाद आप इसको कवर कराएं। एक बात का और ध्यान रखना है, आपने अपने यहाँ फ्रंट के भाग में साउथ वेस्ट कॉर्नर से लेके गेट तक आपने क्यारी नहीं बनानी है। फूल पौधों के लिए एक अलग से क्यारी बना देते हैं, वो काम आपने नहीं करना है। इसी के साथ साथ आपको एक काम और करना है, जो आपका बाहर का एरिया है उस एरिया की फर्श की ढलान, गली की ढलान इस तरीके से होनी चाहिए कि अगर वहाँ पर पानी गिरता है तो वो पानी साथ ही साथ नाली में चला जाए, आपके बाहर फ्रंट के भाग में पानी इकट्ठा ना हो। इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। यदि आप इस प्रकार अपने यहाँ South-East के गेट को सही कर लेते हैं, सही तरीके से बनाते हैं, तो आपके यहाँ खुशियाँ बढ़ेंगी। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।